ये clutch plate burn हो चुका है। इसका रीज़न क्या है ये जानना ज़रूरी है। ये जल गया ये मैटर नहीं करता और हम इसको ईज़िली चेंज कर दे ये भी कोई मैटर नहीं है, बल्कि पॉइंट की बात ये है कि ये clutch plate क्यों बर्न हुआ है, ये सबसे बड़ी पॉइंट की बात है। इस clutch plate में हम लोगों को ये चेक करना है कि इससे कनेक्टेड जितने भी पार्ट्स हैं, इससे रिलेटिव जितने भी पार्ट्स हैं, जैसे हमारा बॉल पिन एडजस्टर हो गया, क्लच फॉर्क हो गया, क्लच रिलीज बेरिंग हो गया, क्लच बूस्टर हो गया, क्लच मास्टर सिलेंडर हो गया, बॉल पिन एडजस्टर का बुश हो गया, इससे रिलेटिव जितने भी पार्ट्स हैं उसको हम चेक करेंगे। कई बार क्या होता है, BS6 vehicle है, इसके अंदर ना पुअर पिकअप के फॉल्ट कोड जनरेट होते हैं, जिसकी वजह से भी clutch burn होता है। तो हमने इसके साइंटिफिक रीजन को चेक करने की कोशिश की, तो हमने इसको देखा कि ये clutch plate जो है, आ, इसका क्लच बूस्टर ओके कंडीशन में था, कोई प्रॉब्लम नहीं था दोस्तों। एंड ये अभी बिल्कुल नई गाड़ी है, समझिए कि इसका फर्स्ट चक्कर ही है बिल्कुल। और ये क्यों जल गया इसके रीज़न को हम लोगों ने हमने पता करा पता किया तो पता ये चला कि इसका बूस्टर मैंने चेक किया, क्लच बूस्टर तो ओके कंडीशन में था। देन हमने क्लच रिलीज बियरिंग को चेक किया, ये भी ओके कंडीशन में था। ये सब रिलेटिव पार्ट्स हैं। एंड क्लच फॉर्क को चेक किया तो ये भी ओके कंडीशन में था। जब हमने बॉल पिन एडजस्टर के बुश को चेक किया तो ये बुश मेल्ट होने की वजह से clutch plate हमारा बर्न हो गया। ये बुश मेल्ट होने की वजह से ये हमारा root cause route cause reason है। इसी तरह देखिए दोस्तों, ये बिल्कुल नई व्हीकल है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये thirty five twenty three dot T K, यानी इसमें दो सौ तीस एच पी का इंजन लगा है, यानी ये गाड़ी अश्वमेध है, अश्वमेध इंजन की गाड़ी है ये। इसमें अश्वमेध इंजन लगा है दो सौ तीस एच पी का। मैं आपके इसके किलोमीटर को दिखाता हूँ दोस्तों। इसका किलोमीटर बिल्कुल एकदम समझिए कि तीन हज़ार कुछ किलोमीटर गाड़ी चली है बिल्कुल। जब ये प्लांट्स आई थी तो ऑलरेडी पाँच सौ सात सौ किलोमीटर चल करके आई थी, मतलब ट्वेंटी टू हंड्रेड, तीन हज़ार दो सौ इक्यासी किलोमीटर गाड़ी चली है और इसका clutch burn हो गया। तो ये सारे रीज़न को चेक करना है। तो हमें पता चला कि इसका बुश ख़राब होने की वजह से इसका clutch plate burn हो गया। तो उस, हमने उस बुश को चेंज कर दिया और सारे पार्ट्स को चेंज कर दिया। क्योंकि ये व्हीकल BS6 vehicle थी, बिल्कुल नई व्हीकल थी, तो हमने इनको वारंटी प्रोवाइड किया। इसीलिए दोस्तों बिल्कुल ये सारे पार्ट्स को बारीकी से चेक करें कि clutch plate जलने का रीज़न क्या है। अगर आपके पास इसके root cause failure root cause नहीं रहेंगे तो आपका वारंटी भी एक्सेप्टेड नहीं होगा, हो सकता है प्लांट में जाकर रिजेक्ट करे। इसलिए रूट कॉज को बारीकी से चेक करना है, उसके बाद इसके तमाम चीज़ों को चेक करके इसको सही से बिल्कुल निरीक्षण करना है। तो इसी तरह दोस्तों देखिए हमने इसके रीज़न को बता दिया। इसका पॉइंटेड रीज़न था ball pin adjuster and bush. इसका बुश मेल्ट होने की वजह से ball pin adjuster and fork के बीच की दूरी गैप होने की वजह से ये clutch burn हुआ है। तो इसी तरह दोस्तों इसको बढ़िया से चेक करना है ताकि आपको कोई प्रॉब्लम क्रिएट ना हो।